हेलो, आज इस Video Mein जानेंगे गुणक, गुण्य और गुणनफल। ओके, ये टॉपिक बड़ा नहीं है लेकिन जानना ज़रूरी होता है, तो चलिए बारी बारी से जानते हैं। यहाँ पर देखिए, जिस संख्या से गुना किया जाता है उसे गुणक कहते हैं। यानी 12 और गुने 3 किया जा रहा है तो इसमें जो 3 होगा ये क्या होगा, गुणक होगा, क्योंकि इसी संख्या से गुना किया जा रहा है। तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि जिस संख्या से गुना किया जाता है उसे गुणक कहते हैं। ओके, इसके बाद है जिस संख्या में गुना किया जाता है उसे गुण्य कहते हैं। तो यहाँ में, यहाँ पर देखिए 12 में गुना किया जा रहा है, यानी 12 हमारा क्या हो जाएगा, गुण्य हो जाएगा। इसके बाद क्या है, संख्याओं के बीच गुना के परिणाम को गुणनफल कहते हैं। ओके, तो यहाँ पर देखिए ये दोनों को जैसे ही आपस में गुना करेंगे तो इसका जो परिणाम आएगा वही हमारा क्या होगा, गुणनफल। तो यहाँ पर आसानी से मैंने लिख भी रखा है, ध्यान दीजिए। यहाँ पर इसी, इसी से आप इजीली समझ सकते हैं। देखिए ये, ये 12 क्या हो गया, गुण्य हो गया, और ये 3 हो गया गुणक, और ये 36 हो गया गुणनफल। तो I hope इस Video Mein आप आसानी से समझ गए होंगे गुण्य गुणन।